आप देख रहे हैं MP7 News सच तो सच है हर खबर सत्यता पर आधारित देखते रहिए MP7 News पंचाय चुनाओ को लेकर हाई कोट ने लगाई सरकार को फटकार तीन दिन में सेड्यूल पेस करने को कहा हाई कोट ने 28 अक्टमबर तक राज्य सरकार को चुनाओ को सेड्यूल पेस करने के लिए कहा चार अक्टमबर को सुनवाए के दोरान तीन सब्ता के अंदर कोट ने राज्य निर्वाचन आयोग और सरकार से रिपोर्ट मांगी थी राज्य सासन ने कोट में नहीं पेस किया है स्टेटस रिपोर्ट नमस्कार मैं हूं निर्मदा वश्चनारिया और आप देख रहें मर्द्य प्रदेश का टोप डिजिटन न्यूज चैनल MP7 News देखिए चुनाओ से सम्भनित विशेश बड़ी खबर आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वर बेल आइकन को प्रेस दरूर करें कोरोना की वज़ा से MP में पंचायत और नगरी निकाई चुनाओ दो साल से टल रहे हैं इसे लेकर MP हाइकोट ने सरकार को फटकार लगाई है साथ ये 28 सक्तुमबर तक सरकार को पूरा सेडियूल वेस करने के लिए कहा है जी हाँ, MP में सिवरा सरकार कोविट के नाम पर लगा अरतार पंचायत और नगरी निकाई चुनाओ को टाल रहे है इस बीच एक उपचुनाओ कराए गए है और दूसरे उपचुनाओ की तेयरी चल रहे है मगर पंचायत चुनाओ को बीथे एक साल से टाला जा रहा है हाई कोट में पंचायत चुनाओ को लेकर याचिका लगाए गई थी इसे लेकर कोट ने सरकार को नोटिस जाने किया था मगर कोई जवाब नहीं आया है कांग्रेस नेत्री जयाट आकूर के अधिवक्ता वरुन सीयने कोट में नगर निकाई चुनाओं और पंचाई चुनाओं को लेकर याची का दायर की थी इसी पर पहली सुनवाई 4 अक्टुम्बर को हुई थी हाई कोट ने MP सरकार और राज निर्वाचन आयोग को तीन सब्ता के अंधर कोट में जवाब देने के लिए कहा था मगर सरकार की तरफ से कोई जवाब पेस नहीं किया गया इसे लेकर याची का करता कि वकिल ने कहा कि राज्य निर्वाचन आयोग इलेक्शन करवाने के लिए तेयार है उसने कोट में जवाब भी पेस किया वकिल ने बताया कि राज्य सरकार की तरफ से कोई जवाब नहीं मिलने पर कोट ने उन्हें तीन दिन के अंदर चुनाओ का सेड्यूल जारी करने के लिए कहा है कि राज्य सरकार दो सालों से चुनाओ को कोरणा के नाम पर टाल रही है इस दोरान दो उप्चुनाओ हुए है सरकार बनाने के लिए MP सरकार चुनाओ करवा रही है मगर 55 चुनाओ नहीं करवा रही है गोर्दलव है कि MP में 55 चुनाओ 19 वर्वरी 2015 और नगरी निकाई चुनाओ 6 दिसंबर 2014 को हुए थे नियम के अनुसार अगले चुनाओ 6 दिसंबर 2019 और 19 वर्वरी 2020 तक अनिवारी रूप से कराये जाने थे मगर ऐसा नहीं हुआ हाला कि एक सब्ता पहले चुनाओ आयोग ने यह संकेत दिया है कि प्रदेश में 55 चुनाओ 34 में कराये जाएंगे चुनाओ संबन्नी खबरों की जानकारी के लिए देखते रहे हमारे साथ MP7 News